नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और वीडियो गुरु में आज हम लोग बात करने वाले हैं मेंसुरेशन की, यानी क्षेत्रमिति की। अब क्षेत्रमिति में मेंसुरेशन में अभी तक हम लोगों ने कुछ फॉर्मुलेस पढ़े, उन पर बेस सवाल पढ़े, आज आगे उन्हीं में बात करेंगे, देखेंगे कुछ और सवाल, कुछ और कॉन्सेप्ट। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं आज का सेशन और लाते हैं सबसे पहला सवाल आपके सामने। सबसे पहला सवाल कह रहा है एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, एक आयताकार क्षेत्र है, ठीक है। इसमें क्या है, आपकी 20 मीटर लंबाई है और 14 मीटर चौड़ाई है। अब इसके एक कॉर्नर में से 6 मीटर लंबा और 3 मीटर चौड़ा हिस्सा निकाल दिया गया। इसकी गहराई है 2.5। आपसे क्या कहा जा रहा है, वो जो मिट्टी निकली इस गड्ढे को खोदा गया, थ्री बाई सिक्स का ये गड्ढा निकला, कितने तक खोदा गया, 2.5 मीटर तक खोदा गया। और इस मिट्टी से जो गड्ढे से मिट्टी निकली वो ये बचे हुए क्षेत्र में बांट दी गई। किसमें, इस बचे हुए क्षेत्र में बिछा दी गई। तो अब ये कह रहे हैं कितनी ऊंचाई आ जाएगी इस पे। अब देखो हमें क्या पता है, इस गड्ढे से निकलने वाली वॉल्यूम और इस पे जो मिट्टी की वजह से वॉल्यूम आएगी वो बराबर होनी चाहिए, क्योंकि जितनी मिट्टी निकल रही है वो इस पे बिछ जा रही है। अब इसकी वॉल्यूम तो हम इजीली निकाल सकते हैं। इसकी वॉल्यूम क्यों निकाल सकते हैं, क्योंकि ये क्यूबॉइडो के शेप में है, लंबाई, चौड़ाई और गहराई। पर यहां पे क्या है, क्योंकि यहां पे इतना हिस्सा गायब है, अब क्या करें। अब आप एक सिंपल सा लॉजिक लगाइए यहां पर कि ये भी एक प्रिज्म की तरह है, बेस है, इसको अगर हम हाइट दे दें तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा, हौच-पौच सा बन रहा है, पर आप समझ रहे हैं ये प्रिज्म के आकार में बन जाएगा। तो area of base into height कर देंगे तो इसकी वॉल्यूम आ जाएगी। तो अब इसका एरिया चाहिए हमें, किसका एरिया चाहिए, ये वाले पार्ट का एरिया चाहिए जो गड्ढा खोदने के अलावा वाला पार्ट है। तो हम क्या करेंगे, पूरे रेक्टेंगल के एरिया में से, पूरे रेक्टेंगल के एरिया में से इतना एरिया माइनस कर देंगे। अब पूरे रेक्टेंगल का एरिया क्या होना चाहिए, पूरे रेक्टेंगल का एरिया आपका हो जाएगा 14 इंटू ट्वेंटी। इसमें से माइनस क्या करना है, एरिया ऑफ द जो कॉर्नर काटा है वो कितना हो जाएगा आपका 6 इंटू थ्री, ये आपका कितना हो गया 280। इसमें से माइनस कर दिया आपने 18, आपके पास बचा 262, 280 माइनस अट्ठारह, 262 बचा। तो आपको क्या पता चला, जो वॉल्यूम आ रही है किसकी, गड्ढे की, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगी six into three into two point five बराबर हो जाएगा area of base, area of base क्या है 262 इंटू हाइट। क्लियर। अब आपने क्या किया, पॉइंट हटाया, नीचे 10 आ गया। आपके दिमाग में क्या आया, 5 से ये चला जाएगा 5 बार, 5 से ये चला जाएगा 2 बार, 2 से ये चला जाएगा 3 बार।
ये आपका कितना हो गया, फाइव थ्री जा fifteen, fifteen into three forty five. तीन से कट रहा है क्या ये? तीन से तो कट नहीं रहा ना, पांच से कट रहा है, तो forty five divide by two sixty two, forty five divide by two sixty two. अब देखो इसकी कोई भी वैल्यू इससे मैच नहीं कर रही है। अच्छा ये आ मीटर में रहा है, आंसर सेंटीमीटर में, मीटर में एक ही ऑप्शन है तो वो तो बैठ नहीं रहा है, सेंटीमीटर में दिया गया है तो इसे सेंटीमीटर में चेंज कर लो, ठीक। अब देखो यहां पे आपके पास क्या आ रहा है, four five double zero divide by two sixty two. अब आपको पता है अगर आप इस वैल्यू को डिवाइड करोगे तो ना तीन डिजिट का नंबर आएगा ना आपका सिंगल डिजिट का नंबर आएगा, मतलब वन, वन सेवन वन तीन डिजिट में आ रहा है ना, पॉइंट के बाद कुछ भी आ रहा हो, और ये वन पॉइंट सेवन एट आ रहा है, इतना नहीं। तो ये आंसर लगभग में कितना पहुंच रहा होगा, सत्रह के आसपास पहुंच रहा होगा, सेवनटीन पॉइंट वन एट लगभग में वही आंसर आ रहा होगा। इसको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप इसे, अ, टू सिक्सटी टू से डिवाइड कर लेते हैं, है ना, फोर फाइव डबल जीरो चेक कर लीजिए, टू सिक्सटी टू से डिवाइड करते हैं, एक बार जाएगा टू सिक्सटी टू, एक बार जाएगा टू सिक्सटी टू, कितना हो जाएगा, दस में से दो गया आठ, चौदह में से छह गया आठ, वन एट्टी एट और एक जीरो लग गया, वन एट्टी एट जीरो लग गया, सेवन रखा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन कैरी, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, वन कैरी था forty three, four carry, seven to ज़ा फोर्टीन, फोर कैरी था वन। देखिए कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे फोर्टी सिक्स। पॉइंट लगाएंगे, बन रहा है, बन रहा है ना यही केस। तो अब आपको पता है इसका आंसर क्या होगा, सेवनटीन पॉइंट वन एट सेंटीमीटर। क्या क्लियर है? तो हमने क्या किया, हमने पहले निकाला एरिया ऑफ द बचा हुआ रीजन जहां पे गड्ढा नहीं खोदा गया, उसका एरिया निकालने के लिए हमने क्या किया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल माइनस जो पिट है उसका एरिया, उसके क्रॉस सेक्शन का एरिया उसमें से माइनस कर दिया, तो दो सौ अस्सी कैसे आया, चौदह इंटू बीस माइनस सिक्स इंटू थ्री, तो ये कितना हो गया आपका टू सिक्सटी टू, ये एरिया हो गया। इसको कितनी हाइट मिली, तो area of base into height कर दिया, ये बराबर होना चाहिए वॉल्यूम ऑफ किसके, पिट के, तो वॉल्यूम ऑफ पिट के बराबर करा, एच की वैल्यू आपकी आ गई वन सेवन पॉइंट वन एट। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल कह रहा है the length breadth and height of a room are seven, six point five and four metre respectively. एक आपका रूम है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दी गई है।
ठीक है, इट हैज अ, uh, कितना है, सेवन, सिक्स पॉइंट फाइव और फोर। अब इसमें क्या कहा जा रहा है, it has a door three metre into one point four metre. अब इसमें एक दरवाजा है, ठीक है, three windows, each two into one, तीन खिड़कियां हैं, मान लो एक दो तीन, ठीक है, इनकी भी डायमेंशन दे रखी। Find the cost of colouring the walls of the room at a rate of this. अब देखो कलरिंग ऑफ द रूम का मतलब क्या हुआ, हमें एरिया ऑफ फोर वॉल्स निकालना है। हमें क्या करना है, एरिया ऑफ फोर वॉल्स निकालना है। अब एरिया ऑफ फोर वॉल्स में आपको क्या पता है, दरवाजे पे कलर नहीं होगा, खिड़कियों पे कलर नहीं होगा। तो हमारे दिमाग में क्या है, एरिया ऑफ फोर वॉल्स निकालें। एरिया ऑफ फोर वॉल्स कैसे निकलेगा, two L plus B into H, two L plus B into H, यानी कि twice of seven plus six point five into four, four to ज़ा एट, इसे आप कहेंगे थर्टीन पॉइंट फाइव इंटू एट, तो फाइव एट ज़ा फोर्टी, जीरो पॉइंट से ये कैंसिल हो गया चार, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और फोर एट, टू कैरी, तो एक सौ आठ आ गया। कितना आ गया, एक सौ आठ आ गया। आप चाहते तो कहते तेरह इंटू आठ एक सौ चार होता है, आठ का आधा चार हो जाएगा, तो एक सौ चार प्लस चार एक सौ आठ आ गया। अब इस एरिया में से हमें क्या करना पड़ेगा, एक सौ आठ जो आया, डोर और आपके विंडोज का एरिया माइनस करना पड़ेगा क्योंकि उनमें पेंट नहीं होता। डोर का एरिया क्या हो जाएगा, four point two, three into one point four, यानी हो गया फोर पॉइंट टू। और विंडो का क्या हो जाएगा, थ्री क्योंकि तीन है, टू इंटू वन, ये आपका हो गया सिक्स। तो आप कहेंगे वन जीरो एट में से दस पॉइंट दो माइनस कर दो, दस पॉइंट दो माइनस कर दो तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, nine seventy, ninety seven point eight. एक सौ आठ में से दस कम किया, नाइन्टी एट पॉइंट टू कम किया तो नाइन्टी सेवन पॉइंट एट। अब इसका प्राइस क्या है, आ, प्राइस का है, आ, फाइव पॉइंट टू फाइव रुपीज प्रति, आ, पर मीटर स्क्वायर, यानी ये जो वैल्यू आ रही है ये मीटर स्क्वायर में आ रही है, ये मीटर स्क्वायर में आ रही है, इसमें फाइव पॉइंट टू फाइव का मल्टीप्लाई करना है। किसका मल्टीप्लाई करना है, फाइव पॉइंट टू फाइव का। पॉइंट हटा, पॉइंट हटा, नीचे आपका आ गया दो जीरो और एक जीरो यहाँ का, ठीक है। अब, अ, इसको सॉल्व करना है तो आपके दिमाग में क्या आ रहा है कि हम इसे कैसे करें। तो पहले तो अगर हम चाहें इसे डिवाइड कर सकते हैं पाँच से वन जीरो फाइव और दो से इसे डिवाइड कर दें। पाँच से इसे डिवाइड करेंगे तो वन जीरो फाइव आएगा, दो से इसे डिवाइड करें तो ये कितना हो जाएगा, फोर वन, दो से डिवाइड किया है कितना हो गया, फोर वन बचा सेवनटीन, एट सिक्सटीन वन नाइनटीन, ठीक है। अब आपको पता है ये वैल्यू आ गई, पाँच और दो दस हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, पाँच दो दस हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फोर एट्टी नाइन का मल्टीप्लाई करना है वन जीरो फाइव में। तो पहले आपने इसका मल्टीप्लाई किया, जब आपने इसका मल्टीप्लाई किया तो आपको देखो एक चीज तो पता चल गई, हंड्रेड है तो पॉइंट में तो वैल्यू आएगी। अब क्या करना है, four eighty nine into one zero five, तो जीरो फाइव का मल्टीप्लाई किया तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, चार carry, five four forty four carry, ये कितना हो गया आपका, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फोर टू कैरी, ट्वेंटी और फोर ट्वेंटी फोर आ गया, ये पूरा कैरी आ जाएगा। अच्छा, इसमें इसको ऐड कर देंगे और वैल्यू रख देंगे, तो ये वैल्यू आपकी लगभग कितनी आ रही है, ये वैल्यू आपकी हो जाएगी, अगर ऐड करेंगे इसके आसपास कहीं कोई दिख नहीं रहा है, ये आपकी 500 के समथिंग हो जाएगी। चार और नौ तेरह, ठीक है, तेरह और एक आठ एक नौ ग्यारह, आठ और दो ग्यारह एक, पाँच सौ तेरह पॉइंट चार पाँच आ रहा है, यानी आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज. आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ दीज, ठीक है। तो फिर से बता रहे क्या किया, पहले हमने निकाला area of four walls. Area of four walls का फॉर्मूला क्या होता है, two L plus B into H, ठीक है। तो यहां से निकाला, फिर इसमें से हमने क्या किया, डोर और विंडोज का एरिया माइनस कर दिया, ठीक है। इसमें एक डोर था यानी थ्री इंटू फोर का एक बार, three point three into one point four का एक बार, और तीन बार दो इंटू एक का एरिया माइनस करा। जब आपने माइनस किया तो बची हुई दीवार का आया 5.25 का मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आपका आ गया। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आपके लिए। चलिए आ, इस सवाल की बात करें तो देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, a rectangular water tank 1 metre long, 0.6 metre wide and 0.5 metre deep is filled through a tap whose area of cross section is 5 centimeter square. Find the time taken to fill it completely if the rate of flow is 25 meter per minute. ठीक है, तो आपसे क्या कहा जा रहा है, एक वाटर टैंक है जो 1 मीटर लंबा है, वाटर टैंक है जो आपका क्या है, 1 मीटर लंबा है, ठीक है, 0.6 मीटर चौड़ा है और 0.5 मीटर गहरा है। अब इसमें कह रहे हैं whose area of cross section, अब इसमें एक नल से पानी आ रहा है जिसका क्रॉस सेक्शन है 5 सेंटीमीटर स्क्वायर और वो क्या करता है 25 मीटर पर मिनट पानी भर रहा है। ठीक है, तो अब ये कितने मिनट में इसको भरेगा? अब देखो ये हमें इसको अगर पूरा भरना है तो हमारी वॉल्यूम क्या होनी चाहिए, 1 into zero point six into zero point five. अच्छा, वॉल्यूम किसके बराबर हो जानी चाहिए? आपके एक मिनट का, एक मिनट का वॉल्यूम क्या होगा? देखो 5 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो 5, और सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए 100, स्क्वायर है तो 100 का स्क्वायर, ठीक है, into twenty five into N. N क्या है? नंबर ऑफ मिनट। एक मिनट में इतनी वॉल्यूम भरेगा, एन मिनट में पूरी कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए पॉइंट हटा, पॉइंट हटा, नीचे जीरो आया, जीरो आया, तो आपने कहा एक दो, दो जीरो कैंसिल, पच्चीस से ये चला गया चार बार, पांच से पांच, चार इंटू छह चौबीस, तो एन की वैल्यू आपकी आ गई ट्वेंटी फोर। तो एन की वैल्यू क्या हो गई? Option second twenty four. Clear है? तो आपको याद रखना होता है वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम आपका जो भरने का है यानी वॉल्यूम ऑफ कंटेनर बराबर हो जाएगा आपका क्रॉस सेक्शन एरिया किसका, जो पाइप आ रहा है, इनटू आपका रेट और कितने समय, इनटू टाइम। ठीक है, तो क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ कंटेनर किसके बराबर होना चाहिए, cross section area into rate जिससे वो भरा जा रहा है इनटू टाइम। अब अगर यही कॉन्सेप्ट हम यहां रखेंगे, सॉल्व करेंगे, आंसर बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है a circus tent, a circus tent is cylindrical to a height of 3 metre and conical above it. एक सर्कस टेंट है जो क्या है, एक सर्कस टेंट है जो आपका क्या है, सिलेंड्रिकल है एक हाइट तक, और ये हाइट कितनी है, ये हाइट है आपकी 3। ये हाइट कितनी है, ये हाइट है आपकी 3। ठीक है, above it if the diameter of the base, और इसके ऊपर क्या है, कोनिकल है, इसके ऊपर क्या है, कोनिकल है, ये इस तरीके का बन गया। If the diameter of base is 140 metre, अब इसका डायमीटर 140 है यानी ये 70 होगा, ये भी 70 होगा, ये 70 है, ये भी 70 होगा, ये भी 70 होगा। अब क्या कह रहे हैं, the conical, uh, slant height of the conical portion, slant height of the conical portion, इसकी जो स्लांट हाइट है वो कितनी है, 80। इसकी जो स्लांट हाइट है वो कितनी है, 80।
The height of the canvas 2 metre wide required to make the tent. अब आपको पता है इसका जो कर्व सरफेस एरिया होगा सिलेंडर का और जो आपके कोन का, अ, कर्व सरफेस एरिया होगा वो इसके टोटल सरफेस एरिया या इसके एरिया के बराबर होना चाहिए कैनवास के। तो पहले हमने क्या किया, पहले हमने ए, आ, किसका निकाला कर्व सरफेस एरिया, सिलेंडर का। सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया होता है आपका 2 पाई आर एच। कितना होता है, 2 पाई आर एच। और कोन का क्या हो जाता है, 2 पाई आर एल। कोन का क्या हो जाता है, 2 पाई आर एल। ये बराबर किसके होना चाहिए, जो आपका कपड़ा है उसके एरिया का, वो क्या हो जाएगा, लेंथ इनटू ब्रेथ। सही है। अब हमारे पास वैल्यूज हैं, यहाँ पर पुट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, अ, 2 पाई कॉमन ले ले या दो इंटू बाईस बटे सात, 2 पाई आर कॉमन ले लिया, आर की वैल्यू कितनी है 70, एच कितना है हमारे पास इस केस में 3 है और इस केस में 80 है, बराबर हो जाना चाहिए 2 इंटू जो भी हमें लेंथ चाहिए। ठीक है, तो 2 से ये पाई आर एल होता है, sorry my bad, pi R L होता है ये, ये क्या होता है पाई आर एल होता है। तो अभी 2 से 2 नहीं कटेगा क्योंकि 2 आप कॉमन नहीं ले पाओगे, 2 आप कॉमन नहीं ले पाओगे, ये 2 अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये आपका 6 हो जाएगा। ठीक है, ये आपका 6 हो जाएगा। अब 2 से लेकिन हम इसको तो डिवाइड कर ही सकते हैं 11 बार, 7 से इसे डिवाइड कर देंगे 10 बार, ये आपका आ जाएगा एक सौ दस into eighty six equal to L, तो आपकी वैल्यू आ गई 0, 6, 8 और 6 14, एक कैरी 8 और 1 9, तो ये आपका आंसर कितना आ गया 9460, यानी कि ऑप्शन सेकंड। क्या किया हमने, निकाला curved surface area of cylinder, इसमें हमने ऐड कर दिया curved surface area of cone और ये आपके एरिया ऑफ क्लोथ आ गया, ये आपका एरिया ऑफ क्लोथ आ जाएगा, इन दोनों का सम। अब हमें क्या करना है, वैल्यू पुट करनी है और इजीली से सॉल्व कर लेंगे। आपकी जो लेंथ है, अ, चौ-, अ, लेंथ है वो कितनी आ जाएगी, 9460 मीटर। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या है, a prism has a base of a right angle triangle whose side are adjacent sides are 10 centimetre and 12 centimetre. आपका क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका बेस प्रिज्म है 10 और 12। ठीक है, the height of the prism, इसकी हाइट जो है इसको अपन प्रिज्म को थोड़ा सा बनाने का प्रयास करते हैं। ये इस तरीके से बन जाएगा कुछ प्रिज्म। यहाँ पे कह रहे हैं इसकी एडजेसेंट साइज जो है वो 10 और 12 होंगी और इसकी हाइट जो है, इसकी हाइट जो है वो 20 होगी। हाइट क्या है? 20 होगी। The density of the material of the prism is 6 gram per centimetre cube, the weight of the prism. अब आपको पता है वेट ऑफ द प्रिज्म आप कैसे निकाल सकते हैं। वेट क्या होगा? देखो डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम या वेट अपॉन वॉल्यूम। तो यहाँ पे अगर हमें मास या वेट निकालना है तो ये क्या हो जाएगा? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। क्या हो जाएगा? डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। डेंसिटी है हमारे पास, वॉल्यूम का मल्टीप्लाई करना है। अब वॉल्यूम क्या होगा? वॉल्यूम ऑफ अ प्रिज्म क्या होता है? एरिया बेस, एरिया का, अ, बे, अ, area of base into height. तो एरिया ऑफ बेस क्या हो जाएगा? One by two into ten into twelve, area of base आ गया, into height into height into क्या आपकी डेंसिटी। ठीक है, तो डेंसिटी निकालेंगे इंटू 6। हाइट हमारे पास 20 दे रखी है, हाइट हमारे पास 20 दे रखी है, इसे सॉल्व करेंगे वेट आ जाएगा। ठीक है, पर ये वेट आएगा ग्राम में, आंसर दे रखा है केजी में, तो हम क्या करेंगे, इसे 1000 से डिवाइड भी कर देंगे। एक जीरो एक जीरो, दो जीरो कैंसिल, दो से दो भी कैंसिल, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू डिवाइड बाय टेन, यानी आंसर आपका आ गया seven point two K G. Option second is the right answer. Option second is the right answer हो जाएगा। क्या किया हम लोगों ने, area of base into height किया, वॉल्यूम आ गया, और वॉल्यूम में मल्टीप्लाई कर दिया डेंसिटी का, तो हमारा वेट आ गया, या आप कह सकते हैं मास आ जाएगा ऑब्जेक्ट का। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो अगला सवाल भी बहुत प्यारा सा सवाल है, एक बार इसको पढ़ के आप लोग सॉल्व करने का प्रयास करें, वीडियो को पॉज करें, सॉल्व करने का प्रयास करें, फिर हम बताएँगे इसका आंसर क्या होगा। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए तो मजेदार लगा ये सवाल सॉल्व करने में। हल हुआ तो कोई बात नहीं, अगर हल नहीं हुआ तो देखिए कैसे होगा। बहुत बेसिक सा सवाल है। यहाँ पे कह रहे हैं base of the right prism is a quadrilateral ABCD. अब आ, कोई प्रिज्म है, उसका बेस क्या है, क्वाड्रिलेटरल है एबीसीडी। आपको इसका वॉल्यूम दिया गया है 2070, आपके बेस की सारी साइज दी गई है और उसके बीच में एक एंगल दिया गया है 90 डिग्री। आपसे कह रहे हैं lateral surface area of the prism ज्ञात करो। अब लेटरल सरफेस एरिया क्या होता है? लेटरल सरफेस एरिया हो जाएगा आपका, सॉरी, लेटरल सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, area of base in perimeter of base into height. Lateral surface area क्या हो जाएगा, perimeter of base into height, यानी हमें हाइट की जरूरत है। हाइट हमारा कहां से आ जाएगा, area of base into volume से। तो अब हमारे पास एरिया ऑफ बेस होना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या निकालने जाएंगे, एरिया ऑफ बेस। तो एरिया ऑफ बेस कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे ये आपको एक ट्रेपेजियम दिया गया है, ये किसी भी तरीके से हो सकता है। हमको ये पता है, अगर मैं इसकी नेमिंग कर दूं ए बी सी डी तो ये 90 डिग्री है। ए बी सी डी अगर मैं नेमिंग कर दूं तो ये 90 डिग्री है। तो मैं ए से लेके चलता हूं पहले, इसीलिए ताकि चीजें क्लियर रहें। ए बी डी, ताकि ये एंगल अभी हमें पता है ना ए बी डी 90 डिग्री है। अब क्या कह रहे हैं, ए डी 12 है और बी सी 14 है। ए डी 12 है, बी सी 14 है, सी डी आपका 13 है और बी सी 14। तो बी सी आपका क्या है, 14 है, एक सॉरी ए बी 9 है, ए बी 9 है, बी सी 14 है यानी इससे ऊपर होगा, और सी डी आपका 13 है, सी डी आपका 13 है, तो थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से फिगर बन रहा होगा। यहां पे बस हमें ये पता है ये 90 डिग्री है। अगर ये 90 डिग्री है तो अगर मैं इसको जोड़ दूं तो इसका एरिया और इसका एरिया निकालना है, किसका, इसका एरिया और इसका एरिया निकालना है, ये 30। अब पाइथागोरस लगाए तो 12 9 ये कितना हो जाएगा 15, 12 9 15 होता है। अच्छा, अब मुझे पता है इसका एरिया पहले वाले ट्रायंगल का A B D, A B D का एरिया क्या हो जाएगा, ए बी डी का एरिया आपका हो जाएगा right angle triangle one by two perpendicular into base.
यानी कि नाइन सिक्स फिफ्टी फोर। ठीक है, अब अगर मैं निकालने जाऊं B C D, B C D का एरिया कैसे निकलेगा? आपको मैंने बताया था जब भी तेरह चौदह पंद्रह आता है, तेरह चौदह पंद्रह आता है तो इसका एरिया हो जाता है एट्टी फोर। इसका एरिया क्या हो जाता है? एट्टी फोर। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, वरना आप फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे अंडर रूट में S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। हमने डिस्कस किया था इसके बारे में, है ना। तो आप फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करके निकाल सकते हैं, पर इससे हमारा एरिया क्या आ जाएगा? एट्टी फोर। बारह तेरह पंद्रह के लिए हमेशा आ, क्या सॉरी तेरह चौदह पंद्रह के लिए हमेशा एरिया क्या होता है ट्रायंगल का? एट्टी फोर होता है। हमेशा क्या होता है? एट्टी फोर। हम लोगों ने इसको पढ़ा है। अब हमें यहां से क्या करना है, सरफेस एरिया के लिए हाइट चाहिए, तो हमने कहा वॉल्यूम जो है टू जीरो सेवन जीरो ये बराबर हो गया आधार का परिमाप। आधार का परिमाप क्या होगा, एरिया ऑफ बेस क्या हो जाएगा, nine plus fourteen twenty three, twenty three और थर्टीन कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री और थर्टीन आपका हो गया थर्टी, एरिया ऑफ क्या कर रहा हूं, वॉल्यूम निकालना है ना, तो two zero seven zero area volume कितना आ रहा था हम लोगों का, fifty four, fifty four plus eighty four, fifty four plus eighty four आ रहा था, तो चार चार आठ और तेरह, वन ट्वेंटी एट, ये कितना, सॉरी वन थर्टी एट हो गया। ये आपका कितना हो गया one thirty eight, fifty four plus eighty four, एक का एरिया आ रहा था चौवन, एक का एरिया आ रहा था चौरासी, ऐड किया वन थर्टी एट हो गया इनटू हाइट। अब मैंने इसे डिवाइड किया किसने से, छह से, तो छह से ये चला जाएगा दो और तीन तेईस, छह से इसे डिवाइड किया, छह कैसे पकड़ा, आठ और एक नौ और तीन, तीन से डिविजिबल है, आठ है तो दो से डिविजिबल है, दो सात नौ, तीन से डिविजिबल है, पीछे जीरो आ रहा तो दो से डिविजिबल है, दो और तीन से डिविजिबल है यानी छह से डिविजिबल है, छह से डिवाइड किया, छह से ये कितनी बार चला जाएगा, सिक्स थ्री जा eighteen, two twenty seven, four six four जा ट्वेंटी फोर और फिर तीन बाहर फाइव, सिक्स फाइव जा थर्टी। अच्छा, तेईस से अगर मैं इसे डिवाइड कर दूं इंटू एच होगा, तेईस से अगर मैं इसे डिवाइड करूं एक बार कितना बचेगा आपका, बारह बचेगा, ग्यारह बचेगा, ग्यारह बचेगा। तेईस से डिवाइड करेंगे ग्यारह बचेगा, एक सौ पंद्रह हो गया। एक सौ पंद्रह का मतलब पांच बार तेईस से, तो हाइट आपकी कितनी आ गई फिफ्टीन। हाइट कितनी आ गई प्रिज्म की फिफ्टीन। अब हमें क्या चाहिए, lateral surface area. Lateral surface area क्या होगा, परिमाप आधार का perimeter of base into height, जो कितने के बराबर हो जाएगा, नौ प्लस चौदह प्लस तेरह प्लस बारह इंटू, ठीक है, क्या कह रहे हैं, हाइट, हाइट आई थी पंद्रह, तो तेरह बारह और चौदह, इनकी वैल्यू क्या हो जाएगी थर्टी नाइन, बारह तेरह चौदह का thirty nine, thirty nine plus nine forty eight, forty eight into पंद्रह, फोर्टी एट इंटू पंद्रह कितना हो जाएगा सात सौ बीस। तो ऑप्शन सेकंड सात सौ बीस is the right answer. तो हमने इसमें प्रोसीजर क्या निकाला, पहले हमने निकाला एरिया ऑफ बेस, जिसके लिए हमने निकाला area of trapezium. Area of trapezium कैसे निकाला, हमने इसे दो ट्राइंगल के बीच में ब्रेक किया, हमने इसे दो ट्राइंगल के बीच में ब्रेक किया, B A D, B A D, ठीक है, और बी सी डी। इसका एरिया आ रहा था वन बाई टू, कितना था, बारह इंटू नौ, बारह इंटू नौ, और इसका एरिया आपका फोर्टीन, थर्टीन और फिफ्टीन से मिलकर आ रहा था। फिफ्टीन कहां से आया, बारह और नौ का पाइथागोरस ट्रिपलेट है, ठीक है। आपको पता है इसको रख के वॉल्यूम हमारी आती है एट्टी फोर, हमने सॉल्व कर रखा है प्रीवियस एग्जाम्पल में। यहाँ पे सॉल्व करने पे आ गई फिफ्टी फोर, ऐड किया तो ये हो गया वन थर्टी एट, जो आपका क्या हो जाएगा वॉल्यूम। वॉल्यूम के फॉर्मूले में से रखा तो वॉल्यूम का फॉर्मूले के हिसाब से one thirty eight into H बराबर होना चाहिए टू जीरो सेवन जीरो। यहाँ से हमारी एच की वैल्यू आ गई फिफ्टीन। फिर लेटरल सरफेस एरिया के लिए हमने क्या किया, perimeter of base into perimeter of base into height, ठीक है। अब जब हमने इसमें वैल्यू रखी परिमाप की तो ये आ रहा था अड़तालीस इंटू पंद्रह, अड़तालीस इंटू पंद्रह करेंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा सेवन ट्वेंटी, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया सेवन ट्वेंटी, अड़तालीस इंटू पंद्रह करेंगे तो सात सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। कितना, अड़तालीस इंटू पंद्रह सात सौ बीस। कैसे किया, पंद्रह दिखा, मैंने कहा दो इसमें मल्टीप्लाई कर दूं तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, दो इसमें मल्टीप्लाई किया तो तीस, तीन इंटू चौबीस बहत्तर, एक जीरो था तो सात सौ बीस आपका सही जवाब। तो ऑप्शन सेकंड सात सौ बीस आपका सही जवाब।
चलिए, तो आज के सेशन में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो गुरु पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों को वीडियो गुरु के बारे में ज़रूर बताएं। पर अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त, अगले सेशन में मिलेंगे तो बात करेंगे और सवालों की और कॉन्सेप्ट की। Till then take care and enjoy yourself.